प्रदानमंत्री नरेंद्र मोदी के समर्था कभी शेक शर्मा और शेक हर जो की देश में सभी राज्यों में बाईक के माध्यम से प्रदानमंत्री का प्रचार कर रहे हैं अब वो पहुँच चुके हैं मसूरी, वही मसूरी पहुचने पर मसूरी छात्र संगठन के अध्यक्षे रविंदर रावत के नेतुत में इनका जोरदार स्वागत किया गया इस मौके पर नरेंद्र मोदी जिंदबाद भारत माता जय के नारे लगाए गए वहीं इस मौके पर अभ शेक और शेक खरने देश की जन्ता से मोदी को दोबारा प्रधान मंतरी बनने के लिए अपील की मसूरी में पत्रकारों से बात करते हुए नरेंद्र मोधी समर्था कभी शेक शर्मा ने बता है कि किस तरह से नरेंद्र मोधी देश को विकास की ओड़ ले जा रहे हैं प्रधान मंत्री जी को दुबारा प्रधान मंत्री बनाने के लिए एक बार फिर मोधी सरकार को लेके हम बहुत बड़ा मुहीम चला रहे हैं पूरी भारत पे बहुत बहुत ब्रदेश से हूँ जगा जगा लोकल लोगों का गाउं की बहुत समर्थन में और सभी लोग मोधी चाला प्रधान मंत्री बने और नई भारत की जो वो निर्मान कर रहे हैं उसमें परधान मंत्री जी के अभी 10 साल और जरूरत है मोधी जी तो अभी सब बूर्ड दे रहे हैं और मुझे लगता है कि बहुत अच्छा सा यूग मिलेगा भी जन्ता की तरफ से पांच दिन पहले मैंने स्टार्ट कि थी और अब लिए चालिस से पैतालिस दिन और से लेगी जिसमें उन्तिस राज्यों में जाओंगा हरे एक राज्य की कैपिटल सिटी में और मैं ब्लॉक कर रहा हूं अच्छी और लोगों से पूछ रहा हूं मोदी जी को बोड देंगे क्यों देंग हैं जंधन योजना इस्टार्ट की हैं आवास योजना के तहट आवास मिले हैं और बिना ब्रिष्टाचार की और एक ऐसा हमें प्रधान मंतरी मिला है जो आप यह सोचिए 16-16 घंटे काम कर रहे हैं तेज दुनिया में भारत का मान सम्मान बहुत बढ़ा है पकिस्तान के ल कर दो